एक होलिस्टिक अप्रोच की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है यहाँ पे। एलोपैथी में इसका 100% इलाज नहीं है। एलोपैथी में इसे एक इनक्योरेबल डिजीज़ कहा गया है, लेकिन आयुर्वेद में इसे एक कष्ट साध्य रोग कहा गया है, यानी कि डिफिकल्ट टू ट्रीट डिजीज़ कहा गया है। दैट मीन्स कि इसका इलाज है अगर इसका सही से इलाज लिया जाए तो। Hi guys, welcome to another episode of psoriasis treatment India. आज की मैं वीडियो बनाने वाला हूं palmoplantar psoriasis, यानी कि हथेली और पैरों के तलवे पे होने वाले सोराइसिस के बारे में। अगर आपने कभी नोटिस किया है कि आपके हाथों पे, आपके पैरों पे कट लगता है, उस कट में से खून बहता है, आपको दर्द होता है, हाथों में जकड़न होती है, स्पेशली अगर आपने नोटिस किया है कि सर्दियों में ये सारे सिम्टम, ये सारे लक्षण आपके बढ़ जाते हैं, गर्मियों में थोड़े कम हो जाते हैं, तो शायद आपको palmoplantar psoriasis की परेशानी है। तो ये वीडियो देखना आपके लिए उतना ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। मेरा नाम है डॉक्टर सम्यक धवन और मैं हूँ कंसल्टेंट Kayakalp Global पे, जहाँ हम पिछले थर्टी ईयर्स से, मैं और मेरी टीम पिछले थर्टी ईयर्स से दो लाख से भी अधिक सोराइसिस व सफ़ेद दाग के पेशेंट्स को कंसल्टेशन दे चुके हैं, ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से, वीडियो कंसल्टेशन के माध्यम से या फिर ओपीडी में आके फिजिकली दिखाने के थ्रू। इस वीडियो को शुरू करने से पहले ये समझते हैं कि आखिर जिन लोगों को, जिन व्यक्तियों को palmoplantar psoriasis होता है वो किस पीड़ा से गुजरते हैं, वो किस परेशानी से गुजरते हैं। कई बार पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, वो हमें कंप्लेन करते हैं कि वो अपने शर्ट का बटन नहीं लगा पा रहे हैं, पेंसिल नहीं पकड़ पा रहे हैं, कंघी नहीं पकड़ पा रहे हैं, क्योंकि उनके पूरे हाथों में कट्स लगे हुए हैं, उनको चलने में तकलीफ हो रही है, उनको पूरे शरीर में यदि कहीं और भी सोराइसिस अगर साथ में है तो उनको खुजली हो रही है पूरे शरीर में, रात को सोने में उन्हें समस्या हो रही है। ये कुछ ऐसे लक्षण हैं पेशेंट्स के जिसकी वजह से उनका एक क्वालिटी ऑफ लाइफ हम स्कोर देते हैं पेशेंट को, वो काफ़ी पुअर हो जाता है उनका क्वालिटी ऑफ लाइफ स्कोर। तो पहले हम जान लेते हैं कि आखिर palmoplantar psoriasis का कॉज क्या है, इसके ट्रिगर्स क्या हैं, तभी हम बात कर पाएंगे कि आखिर इसकी क्या रेमेडीज़ हैं और इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर ये हो क्यों रहा है। देखिए, सोराइसिस एक जेनेटिक व्याधि है। इसका मतलब यह है कि ये हमारे शरीर में होने वाले जो टॉक्सिन्स हैं वो जाके हमारे स्किन के सेल्स पे हमला कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे स्किन सेल के बढ़ने की रफ्तार बहुत तेज़ हो गई है और उसी की वजह से पपड़ी बनती जा रही है, राइट। यही होता है सोराइसिस एंड I am sure आप इससे काफ़ी ज़्यादा फेमिलियर भी होंगे। लेकिन एक टाइप का सोराइसिस होता है palmoplantar psoriasis, जिसके ऊपर हम ये वीडियो बना रहे हैं और उसमें हाथों पे और पैरों पे कट लगते हैं, वहाँ से खून बहता है। ये थोड़ा सा सीरियस टाइप ऑफ डिजीज़ है और इसमें हमें ध्यान रखना है कि यदि हमने सोराइसिस को सही समय पे ठीक नहीं किया तो ये आगे जाके एडवांस स्टेज में भी जा सकता है, ये हमारे नाखूनों में जा सकता है। यदि एक बार सोराइसिस नाखूनों में चला जाता है तो वहाँ से इसका इलाज करना थोड़ा सा किसी भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर, किसी भी डॉक्टर के लिए काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है। इनफैक्ट यदि हम इसको नेल्स वाली स्टेज में ना रोकें तो आगे जाके ये हमारे जॉइंट्स में इफेक्ट कर सकता है। और कौन से जॉइंट में इफेक्ट करता है? स्मॉल जॉइंट्स, यानी कि हाथों और पैरों की छोटी उंगलियों के जो जॉइंट्स हैं उसमें जाके यह आर्थराइटिस पैदा कर सकता है। इसी को हम कहते हैं सोराइटिक आर्थराइटिस। तो ये तो थी कुछ कॉम्प्लिकेशंस और क्यों सोराइसिस हो रहा है। अब हम बात करते हैं कि आखिर इससे कैसे बचें। देखिए, जो भी सोराइसिस के ट्रिगर्स हैं, स्मोकिंग, अल्कोहल, स्ट्रेस, ये हमें अवॉइड करने हैं, ठीक है। इन्फ्लेमेटरी फूड जैसे कि mutton, fried food, junk food, preservatives वाले फूड, ये भी हमें अवॉइड करने हैं, राइट। इन चीज़ों से सोराइसिस बढ़ता है। सेकेंडली, हमें पता है कि एनवायरनमेंट में जो कोल्ड होता है, ठंडा का जो एनवायरनमेंट होता है, ठंड जब होती है, जब धूप चली जाती है, तो वो भी एक स्ट्रेसफुल कंडीशन है हमारी बॉडी के लिए और सर्दियों में सोराइसिस का फ्लेयर अप आता है। तो हमें थोड़ा सा ट्राई करें अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करके रखें, वार्म ह्यूमिड एनवायरनमेंट में रहें, राइट। ये कुछ टिप्स मैं आपको इस वीडियो के एंड में दूंगा और आने वाले और भी कई वीडियोस में बनाता रहूँगा इस चीज़ के लिए। तो अगर आपको ये मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि और ऐसी वीडियोस डायरेक्टली आपके इनबॉक्स तक पहुंचती रहें। अब क्योंकि हमने इस पूरी वीडियो में बात किया है कि palmoplantar psoriasis क्या होता है, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, उसके ट्रिगर्स क्या होते हैं और उसकी वजह से लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, अब फाइनली हम बात करेंगे कि आखिर इससे कैसे बचें। देखिए, सबसे पहले तो जो हमारे लाइफ में ट्रिगर्स हैं हमें उनको ऑफ करना है, हमें उन बटनों को ऑफ करना है, जैसे कि स्ट्रेस, स्मोक नहीं करना है, अल्कोहल नहीं लेना है, ठंडे एनवायरनमेंट से हमको बचना है, इन्फ्लेमेशन पैदा करने वाले खाने हमें अवॉइड करने हैं। तो इस तरीके से हम अपने सोराइसिस को बढ़ने से रोक सकते हैं। हम कोशिश कर सकते हैं कि हमारा सोराइसिस आगे जाके अगली सर्दियों में ना आए। अब मैं आपको टिप्स दूंगा। टिप्स क्या हैं? मॉइस्चराइज करके रखना अपने स्किन को, जिससे कि हमारी स्किन, सोराइसिस में हमारी स्किन ड्राई हो जाती है और ड्राई स्किन की वजह से ही इचिंग होती है, खुजली होती है, वो हमें अवॉइड करना है। एंड लास्टली, एक होलिस्टिक अप्रोच की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है यहाँ पे। एलोपैथी में इसका 100% इलाज नहीं है। एलोपैथी में इसे एक इनक्योरेबल डिजीज़ कहा गया है, लेकिन आयुर्वेद में इसे एक कष्ट साध्य रोग कहा गया है, यानी कि डिफिकल्ट टू ट्रीट डिजीज़ कहा गया है। दैट मीन्स कि इसका इलाज है अगर इसका सही से, अ, इलाज लिया जाए तो। It is an incurable disease according to modern medicine but not according to Ayurveda. Ayurveda में इसका इलाज है। तो एक होलिस्टिक अप्रोच जो कि Kayakalp Global पे प्रोवाइड की जाती है through a team of doctors of, uh, modern medicine doctors, nutritionist and Ayurvedic doctors, जहां पे एक होलिस्टिक अप्रोच दी जा रही है आपको, उसके थ्रू सोराइसिस का इलाज अब संभव है। To get your personalised Ayurvedic treatment at home, just click on the button below और call us to get your free consultation. Guys, ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको palmoplantar psoriasis के बारे में काफ़ी आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।